गुप्ता कह रहे हैं कि यूटिलिटी कंज्यूमर इक्विलिब्रियम से कैसे डिफरेंट है। जब आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है तो वो यूटिलिटी है, और जब आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है तो वो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम है। जब आपको मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है तो वो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम है। समझ गए? अभी देखिएगा कुछ एक एग्जांपल समझते हैं। अब मैं एक क्वेश्चन ले रहा हूं, उसको अगर आप एग्जाम्पल से कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ पाए तो आपको बहुत सारी चीजें क्लियर होंगी। फर्स्ट, marginal utility आपको समझ में आ जाएगा, आपको टोटल यूटिलिटी समझ में आ जाएगा, आपको law of diminishing marginal utility समझ में आ जाएगा, और आपको relationship between total utility and marginal utility भी समझ में आ जाएगा। तो एक एग्जांपल ले रहा हूं जिससे हम चार क्वेश्चंस को काफी स्टेप बाय स्टेप करके पकड़ेंगे, समझेंगे। पहले एग्जांपल को आप समझिए, मेरा एग्जांपल क्या है, हर चीज को क्लैरिटी के साथ में समझेंगे। चलिए एक एग्जांपल ले रहा हूं मैं। सबसे पहले देखिएगा, ये आपके सामने आप कुछ देख पा रहे हैं कि आइसक्रीम कंज्यूम करते हैं। चलिए ये क्या है, क्वांटिटी है, ठीक है जी। अब आप आइसक्रीम कंज्यूम करेंगे तो आइसक्रीम कर, कंज्यूम करने से आपको एक सेटिस्फेक्शन लेवल आएगा या नहीं आएगा, पहले बताइए। आपको एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा। मुझे एक बात बताओ आप कि आप हर चीज का एक मेजरमेंट होता है, आप देख लीजिएगा, इवन आप कितना वेट आपने कैरी कर रखा है, इसका एक मेजरमेंट यूनिट है केजी, जिसमें एक्सप्रेस कर सकता हूं कि भैया दो किलो या पांच किलो। कितने आवर की क्लासेस है, वन आवर, इसको भी मैं मेजरमेंट कर सकता हूं भाई वन आवर की क्लासेस है। कितनी दूर से आप आ रहे हैं, वन किलोमीटर टू किलोमीटर, इसको भी हम मेजर कर सकते हैं। हर चीज को हम एक्सप्रेस कर सकते हैं किसी न किसी यूनिट में। प्रैक्टिकल लाइफ में आपने इस चीज को जरा समझा भी है। मेरा सवाल आपके साथ में यह है कि जब दुनिया के हर एक चीज को न्यूमेरिकली एक्सप्रेस किया जा सकता है, किसी न किसी यूनिट में एक्सप्रेस किया जा सकता है, तो जो सेटिस्फेक्शन लेवल है, जो हम कंज्यूम करने के बाद जो हम फील करते हैं उस चीज को लेकर के, उस फीलिंग हम न्यूमेरिकली प्रैक्टिकल लाइफ में एक्सप्रेस कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, या प्रैक्टिकल लाइफ में आपने कभी उसको एक्सप्रेस करा है या नहीं करा है? तो आपका आंसर आएगा सर हमने किसी भी चीज का कंज्यूम किया है तो हमने अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को बस ऐसे ही बताया है आज तक कि हम ज्यादा सेटिस्फाइड हुए हैं या फिर कम सेटिस्फाइड हुए हैं, बट एग्जैक्टली यूनिट्स में हमने कभी बताया कि सेटिस्फेक्शन लेवल हम एग्जैक्टली कितना हम हमें अचीव हुआ है, कितना हमने सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है। इस चीज को हम, ये बात समझ में आया। अब मेरा सवाल यह है कि जब हर चीज को एक्सप्रेस करने की प्रैक्टिकल लाइफ में कोई ना कोई यूनिट्स और डिजिट में एक्सप्रेस किया जा सकता है, मेजर किया जा सकता है, तो सेटिस्फेक्शन लेवल मतलब प्रैक्टिकल लाइफ में अपने जीवन में आज तक संतुष्टि के स्तर को क्यों नहीं मापा गया है, क्यों नहीं मापा जा सका है किसी पर्टिकुलर यूनिट्स में? इसके कोई इकाई क्यों नहीं है, कोई मेजरमेंट इसकी यूनिट क्यों नहीं है? मेरे इस सवाल का आप जरा जवाब दीजिए। इस सवाल के जवाब में बहुत सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे। कोई आंसर करेगा? आपके पास में दस सेकंड का मैं समय दे रहा हूं, आंसर।
नेहा गुप्ता ने काफी हद तक अपने आंसर, काफी हद तक आंसर को मैच किया है। चलिए मैं इसके बारे में बता देता हूं आपको। देखिए जरा, जनरली क्या होता है डियर कि हम किसी भी चीज से कितना सेटिस्फाइड हुए हैं ये उस गुड्स की क्वालिटी से ज्यादा हमारी वांट पे डिपेंड करता है। एक एग्जांपल समझाता हूं मैं आपको। मान लीजिए आपको बहुत तेज प्यास लग रही है, बहुत जबरदस्त प्यास लग रही है, और आप पहला गिलास जब पानी पीते हैं तो बताइए आपको क्या, कितना आनंद आता है, आप कितने सेटिस्फाइड हो जाते हैं। लेकिन जब आप सेम ग्लास ऑफ वाटर उसी टाइम कंज्यूम करते हैं तो सेम ग्लास ऑफ वाटर पीने वाला भी वही, पानी भी वही, इससे पहले बड़ा मजा आया बट अब क्यों मजा नहीं आ रहा है बताइए? क्योंकि अब आपकी वांट जितनी स्टार्टिंग में थी, एक ग्लास पी लेने के बाद वो वांट को सेटिस्फाइड हुई है। सेकंड ग्लास ऑफ वाटर में अब आपकी इच्छा ही, आपकी वांट इतनी नहीं रही, आपके पास में नीड ही उतनी नहीं है, तो सेकंड ग्लास ऑफ वाटर आपको उतना सेटिस्फाइड नहीं कर सकता है। तो कहीं ना कहीं किसी चीज के कंजम्पशन से हमें कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा ये किन चीजों पर डिपेंड करता है, उसकी क्वालिटी पर या हमारी वांट्स पे? बताइए जरा, किस चीज पे डिपेंड करता है? ये हमारे वांट्स पे डिपेंड करता है। अगर आपको बहुत तेज भूख लग रही है तो आप बहुत सेटिस्फाइड होंगे अगर आप कंजम्पशन करते हैं। भूख नहीं है और कितनी मर्जी आ जाए तो आपको वो सेटिस्फाइड नहीं करेगा, आपको उतना मजा नहीं आएगा। तो ये हमारे किस चीज पे डिपेंड करता है? ये हमारे वांट्स पे डिपेंड करता है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? तो अब आपको पता लग गया कि सेटिस्फेक्शन लेवल हमारी वांट्स पे डिपेंड करता है, और आपको पता है कि हमारी वांट्स सबकी एक जैसी नहीं हो सकती है। अब मुझे जितना प्यास लग रहा है जरूरी नहीं कि आपको भी उतना ही प्यास लगे, या मेरे साथ वाले को जरूरी नहीं उसको भी उतना ही प्यास लगे। किसी को मेरे से ज्यादा लग सकता है तो वही ग्लास वाटर उसको ज्यादा सेटिस्फाइड करेगा, किसी को मुझसे कम लग रहा है तो उसको मुझसे कम सेटिस्फाइड करेगा, मुझे अलग लेवल का सेटिस्फेक्शन लेवल देगा। तो सेम क्वालिटी की चीज जब हमारी वांट्स पे डिपेंड करेगा सेटिस्फेक्शन लेवल, तो डिफरेंट सेम चीज, same goods, different different satisfaction level देगा। तो कैसे इसका कोई पर्टिकुलर मेजरमेंट यूनिट हो सकता है? मेरी बात समझे नहीं समझे? इसीलिए इसका आज तक कोई भी मेजरमेंट यूनिट प्रैक्टिकल लाइफ में तो नहीं आया है। अब आप बताइए, अब आप जरा समझिए और जरा आप सोचिए कि जिसका कोई मेजरमेंट यूनिट ही नहीं है, जिसको लिखा ही नहीं जा सकता है, जिसको व्यक्त ही नहीं किया जा सकता है, उसको पढ़ाया कैसे जाएगा? समस्या आई या नहीं आई? मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? एग्जाम्पल लेते हैं कि मान लीजिए कि गांधी जी अभी है नहीं, ठीक है ना, या उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले हमारे क्रांतिकारियों ने, भगत सिंह ने किस तरीके से देश को आजाद करा, वो चीजें है नहीं अभी हमारे सामने। तो उस कहानी को आप तक कैसे पहुंचाया जाए जो कहानी असली में घटित हुई है, सवाल ये है। तो एक तो उसको कहानी को वर्ड्स में लिख करके भी आपको एक रीडिंग से स्टोरी के थ्रू आप समझ सकते हो, लेकिन उसको एक्ट करवा कर करके वीडियो के फॉर्म में, पिक्चर के फॉर्म में, मूवी के फॉर्म में अगर आपके सामने लाया जाए तो उस कहानी को और आप इंटरेस्टिंग तरीके से समझ पाएंगे और समझने में और आपको आसानी रहेगी, ऐसा रहेगा। लेकिन आपने बहुत सारी मूवी देखी है महात्मा गांधी के ऊपर या फिर भगत सिंह के ऊपर। जब आप मूवी देखते हो तो क्या आपको ये लगता है कि ये सच में भगत सिंह है, ये सच वाला भगत सिंह है? नहीं, आपके दिल में भी आपको पता है कि ये एक एक्टर है, लेकिन तब भी।
उसकी एक्टिंग प्ले कर रहा है, तब भी स्टोरी तो फेक नहीं हो जाती है ना, स्टोरी तो ओरिजिनल होती है ना। तो आप अजम्पशन ले लेते हुए क्या कि चलिए मान लीजिए ये गांधी जी हैं या फिर ये भगत सिंह है, और इस अजम्पशन से आप उस स्टोरी के अंदर इन्वॉल्व होते हैं, देन आपको स्टोरी अच्छे समझ में आ जाती है। इसलिए यहाँ पर इकोनॉमिक्स ने भी क्या करा कि भैया सेटिस्फेक्शन के ऊपर चैप्टर पढ़ाना है, लेकिन सेटिस्फेक्शन को मेजरमेंट करने के लिए, लिखने के लिए कोई प्रैक्टिकल लाइफ में यूनिट तो होता ही नहीं है। तो उसके लिए भी क्या करा, एक अजम्पशन ले ली कि चलिए मान लेते हैं, समझाने के पर्पज से एक कैरेक्टर ले आते हैं कि सेटिस्फेक्शन लेवल को भी मेजर किया जा सकता है। जैसे वेट को केजी में एक्सप्रेस किया जा सकता है, डिस्टेंस को किलोमीटर में एक्सप्रेस किया जा सकता है, टाइम को आवर में एक्सप्रेस किया जा सकता है, इवन जो इनविजिबल थिंग्स है like टेम्परेचर उसको डिग्री सेल्सियस में एक्सप्रेस किया जा सकता है। उसी तरीके से सेटिस्फेक्शन लेवल को, सेटिस्फेक्शन लेवल को मतलब यूटिलिटी को भी एक्सप्रेस किया जा सकता है। क्लियर है? किसमें? यूटिल्स में। मेरी बात समझे? तो सेटिस्फेक्शन लेवल को जिसमें भी हम एक्सप्रेस करते हैं उसको केजी किलोमीटर नहीं बोलोगे कि दो किलो का मजा आया, नहीं, टू यूटिल्स का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, आप ऐसे कहेंगे। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? क्लियर है? कोई डाउट? वॉइस ब्रेक हो रही है, ऑडियो की प्रॉब्लम कितने बच्चों के साथ में, जल्दी जल्दी से बताइए जी। ऑडियो की प्रॉब्लम कितने स्टूडेंट के साथ में है, क्योंकि यहां से तो ठीक, अ, ओके की रिपोर्ट आ रहा है। ऑडियो प्रॉब्लम, वॉइस प्रॉब्लम, आप देखिएगा अब ठीक है। अब वॉइस प्रॉब्लम में कोई डाउट? चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, तो अब मेरा क्वेश्चन क्या आ गया था, अब मैं अपने, अ, क्वेश्चन पे आ गया हूं, जिससे कि हम दो से तीन सवाल आज की क्लास में कवर करेंगे काफ़ी आसानी से। आप बस समझते जाइए, देखते जाइए। देखिएगा, एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं इसको कि आपके पास में आप आइसक्रीम का कंजम्पशन कर रहे हैं और ये कुछ आपके पास में क्वांटिटी आइसक्रीम की, और ये क्वांटिटी आपके पास में फर्स्ट आइसक्रीम अगर आप कंज्यूम करेंगे, जो ये फर्स्ट आइसक्रीम कंजम्पशन कर रहे हैं, तो मैं मान लेता हूँ, अज्यूम कर लेता हूँ कि मान लीजिए आपको एक सेटिस्फेक्शन लेवल मिला। अब उसको मैंने बता दिया कि सेटिस्फेक्शन लेवल को भी हम डिजिट में एक्सप्रेस कर सकते हैं वो यूटिल्स के फॉर्म में। तो चलिए आपको यहाँ पर मिला दस यूटिल्स, टेन यूटिल्स आपको मिला सेटिस्फेक्शन लेवल, ठीक है जी। और आप जैसे ही नेक्स्ट आइसक्रीम का कंजम्पशन करेंगे, ये तो फर्स्ट आइसक्रीम से आपको आपको मिला सेटिस्फेक्शन लेवल, लेकिन जैसे ही आप नेक्स्ट आइसक्रीम का कंजम्पशन करेंगे तो नेक्स्ट आइसक्रीम से आप मुझे बताइए कि आपको दस यूटिल लेवल मिलेगा या पीछे से ज़्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा या पीछे से कम सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा। अगर इक्वल मिलेगा तो क्यों मिलेगा, ज़्यादा मिलेगा तो क्यों मिलेगा, कम मिलेगा तो क्यों कम मिलेगा। तो आप भी जानते हैं कि नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल क्या मिलेगा जी, आप जरा बताइए कमेंट करके। नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल जो है वो कम मिलेगा, गारंटीड है। अब कम कितना मिलेगा, हमें तो सर एक बस समझाने के पर्पज से डिजिट का यूज कर रहे हैं, आप कुछ भी ले सकते हैं, साढ़े नौ नौ आठ सात पाँच ले लीजिए, बस ये बताना है कि कम मिलेगा, ठीक है। ये एक इमेजिनरी टेबल है, तो कम मिलेगा। अब आपने सही बताया, क्यों कम मिला ये बता दीजिए जरा मुझे। कम इसलिए मिला आपको क्योंकि आपको पता है कि जबकि कंजम्पशन है, गुड्स भी वही है, प्राइस भी वही है, सब कुछ तो सेम टू सेम है, फिर आप नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल कम क्यों मिल रहा है? नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल कम इसलिए मिल रहा है क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल हमारी वांट्स, हमारी नीड्स पे डिपेंड होता है, और जैसे जैसे आप किसी भी यूनिट का कंजम्पशन करते चले जाएंगे आपकी वांट्स सेटिस्फाइड होती चली जाएगी और आपकी वांट्स कम रह जाएगी उस चीज़ को लेकर के, तो सेम क्वालिटी आपको कम सेटिस्फाइड करेगा क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल हमारे वांट्स पे डिपेंड करता है। तो फर्स्ट आइसक्रीम के बाद सेकंड में कम आया सेटिस्फेक्शन लेवल, इसी तरीके से थर्ड में आपका और कम हो जाएगा, फोर में और कम, फिफ्थ में और कम। लेकिन आप भी समझते हैं कोई भी चीज़ आपकी कितनी भी फेवरेट क्यों ना हो, एक टाइम ऐसा जरूर आएगा जब आप फुल्ली सेटिस्फाइड हो जाएंगे। अगर, अगर आप कंटिन्यूसली कंजम्पशन करेंगे तो आपके मन में सवाल होगा, सर हम तो बचपन से खाना खा रहे हैं, आज तक फुल्ली सेटिस्फाइड नहीं हुए, कल फिर खाएंगे, अभी देखो आपकी क्लास के बाद खाएंगे, अभी खाने पे बैठते नहीं बैठते। डियर कंटिन्यूसली कंजम्पशन की बात चल रही है, तो अगर आप कंटिन्यूसली बैक टू उसी समय कंजम्पशन करेंगे, कोई चीज़ कितनी भी फेवरेट क्यों ना आ जाए आपकी, एज अ रैशनल कंज्यूमर आपका सेटिस्फेक्शन लेवल एक टाइम पर ऐसा आएगा कि आप फुल्ली जब सेटिस्फाइड हो जाएंगे, आपकी वांट पूरी तरीके से फुलफिल हो चुकी होगी, तो वहां पर आपको जीरो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा। हाँ, अगर इसके बाद भी कोई फोर्सफुली आपको खाना खिला दे तो उसके बाद, या फिर आइसक्रीम खिला दे, तो ये आपका यूटिलिटी आपके डिसयूटिलिटी में आपका कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर देख रहे हैं एज, समझिएगा पहले, एच यूनिट से मिलने वाला जो सेटिस्फेक्शन लेवल होता है ना, ये क्या है, ये एक ही यूनिट से तो सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, तो जो एच यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है ना एक सिंगल यूनिट से, उसको हम बोलते हैं marginal utility. क्या बोलते हैं इसको हम? इसको हम बोलते हैं marginal utility. Utility का मतलब क्या हो गया जी?
एमयू, ठीक है, वो भी किसमें, किस फॉर्म में बताया जा रहा है आपको, ये यूटिल्स में मिलने वाला जो सेटिस्फेक्शन लेवल है वो marginal utility होता है। दूसरी बात, marginal utility मतलब कोई भी कमोडिटी आपकी फेवरेट क्यों ना हो, कितनी फेवरेट क्यों ना हो, उसका बिहेवियर कैसा होगा अगर आप कंटिन्यूसली कंजम्पशन करते हैं तो उसका बिहेवियर क्या होगा, वो डिक्लाइन होता चला जाएगा, क्योंकि आपके वांट्स पे डिपेंड करेगा और आपके वांट्स धीरे धीरे सेटिस्फाई होती चली जाएगी। इसी को हम क्या बोलते हैं, law of diminishing marginal utility. मेरी बात समझे, ये चीजें क्लियर है? तो जैसे जैसे आप किसी यूनिट का कंजम्पशन करते चले जाएँगे वैसे वैसे आपका जो है सेटिस्फेक्शन लेवल डिक्लाइन होगा। क्लियर है? अब बात करता हूं यहाँ पर मैं टोटल यूटिलिटी की। तो टोटल यूटिलिटी क्या होता है इसको भी समझते हैं जरा हम। देखिएगा, फर्स्ट आइसक्रीम से कितना सेटिस्फेक्शन मिला आपको, 10 यूटिल, और सेकंड से कितना आपको मिला सेटिस्फेक्शन लेवल, 8 यूटिल्स। तो अब तक जितने भी यूनिट का कंजम्पशन हुआ है उन सभी यूनिट से टोटल मिलाकर कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, ये टोटल यूटिलिटी होता है। और एक सिंगल यूनिट से जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है, देखिए अभी अब तक जितना भी कंजम्पशन करा है उन सबसे कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है, क्या है यूटिलिटी। मेरी बात समझे? तो एक से तो अभी तक एक, अब तक कितना कंजम्पशन कर लिया, 2 यूनिट, तो मैं यहाँ पे यूनिट मेंशन कर देता हूं, first, second, third, fourth, fifth, six and seven. ठीक है जी। तो बताइए जरा, सेकंड का 8, तो दोनों से कितना मिला आपको, 18। थर्ड से आपका 6, तो तीनों से कितना आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, 24। फोर से आपको 4, तो कितना, 28 हो गया चारों से। फिफ्थ से आपको 2 मिला सेटिस्फेक्शन लेवल, तो आप पांचों से 4 से तो 8 है, तो पांचों से कितना हो गया आपके पास में, 30। और आपको जब 0 मिला तो क्या आप इसमें कुछ एडिशन हो पाएगा, नहीं, एज इट इज रहेगा, उसका नेगेटिव मीन्स ये। तो बच्चे आपको समझना होगा टोटल यूटिलिटी क्या होता है। अब तक आपने जितने भी यूनिट का कंजम्पशन करा, साउंड प्रॉब्लम ज़्यादा है तो डियर एक बार चेक करना पड़ेगा, और चेक ये क्लास को फिर लाइव से हटने के बाद ही चेक हो पाएगा। बाकी दूसरा मैं देख लेता हूँ, इसमें एक सेकेंड होल्ड करें बस।
अब बताइए, अब वॉइस आ रही है? वॉइस आ रही है जी? अब क्लियर है? आगे कंटिन्यू करें जी। चलिए अब सामने देखिएगा क्या है। सबसे पहले बताइए marginal utility का मतलब क्या था?
ठीक है जी, अब वॉइस क्लियर है, आगे कंटिन्यू करते हैं, समझिएगा जरा। एक ही चीज़ को रिपीट करना पड़ रहा है क्योंकि कुछ ऑडियो प्रॉब्लम आई थी, वो जो है ठीक कर, ठीक हो चुकी है। हाँ जी, सामने देखिए अब। तो marginal utility क्या होता है कि अगर आप एक सिंगल यूनिट के कंजम्पशन से जो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है वो marginal utility है, और अब तक जितने भी यूनिट आपने कंजम्पशन करा उन सभी यूनिट से जो सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिलता है वो आपका क्या होता है, वो आपका टोटल यूटिलिटी आपका वो रहता है। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई, बताइए जरा। कोई डाउट किसी स्टूडेंट को? सब्जेक्ट क्लियर है? कोई डाउट है आपको? तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब आप यहां देखेंगे, जरा समझिएगा, इस चीज को समझने की आप कोशिश करो। क्या कि आपको बताएं जरा, मुझे एक चीज मुझे आपसे जानना चाहूंगा मैं कि चलिए यहां पे मैं इसको मिस कर देता हूं। आप बताइए कि मुझे दो यूनिट पे टोटल जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है दो यूनिट पे, वो मुझे मिला है अट्ठारह यूटिल्स का टोटल मिला है, मतलब कि पहला दोनों को मिला करके टोटल सेटिस्फेक्शन अट्ठारह मिला है। अब बताइए तीसरे पर जो मुझे तीन यूनिट पे मुझे टोटल सेटिस्फेक्शन में मिला है चौबीस मिला है, तो दो यूनिट का कंजम्पशन करा तो अट्ठारह और एक और का कंजम्पशन करा तो अब तक टोटल तीन यूनिट में मुझे चौबीस का सेटिस्फेक्शन मिला है। तो बताइए मुझे थर्ड से कितना मिला है, मुझे एक सिंगल यूनिट थर्ड आइसक्रीम ने मुझे कितना सेटिस्फेक्शन लेवल दिया है, मुझे बताएंगे आप marginal utility थर्ड का कितना है, ये बताइए जरा। तो थर्ड से कितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिला है आपको? तो मुझे थर्ड से मिला है दो से अठारह और तीन से अब तक टोटल चौबीस मिल चुका है, तो थर्ड से कितना मिला है मुझे, सिक्स मिला है, है ना। तो ये सिक्स कैसे मैंने फाइंड करा, marginal utility of third unit equals to total utility तीन यूनिट तक का और टोटल यूटिलिटी दो यूनिट तक का आप माइनस कर देंगे तो आपके पास में एमयू आ जाएगा ना। क्लियर है जी। तो यहां पर आप देखेंगे तो क्या रहेगा आपके पास में, MU N terms equals to total utility N terms, और फिर टोटल यूटिलिटी एन टर्म से एक पीछे वाले टर्म तक का और माइनस करेंगे तो ये आपके पास में एमयू का फॉर्मूला बन जाएगा। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? क्लियर है? अगर आपको जिस यूनिट का आपको marginal utility चाहिए तो आप ऐसे उसको निकाल सकते हैं। अब बात करते हैं हम यहाँ पे टोटल यूटिलिटी की। तो जी टोटल यूटिलिटी मुझे चाहिए, मान लीजिए कि मैं यहां पर इसको इरेज कर रहा हूं, टोटल यूटिलिटी में इरेज कर रहा हूं, ठीक है जी। अब बताइए फर्स्ट पे कितना मुझे सेटिस्फेक्शन मुझे चाहिए टोटल यूटिलिटी तीन यूनिट का, तो मैं आपको बता रहा हूं कि फर्स्ट पे कितना मिला दस, तो टोटल यूटिलिटी कितनी होगी हमारे पास में, हमारे पास में टी यू हो गया दस।
सेकंड पे मिला आठ, तो दोनों पर टोटल कितना हो गया सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा अट्ठारह, ठीक है। और थर्ड में मिला सिक्स, तो कितना हो गया हमारे पास में तीनों पे मिला करके ट्वेंटी फोर। तो मतलब टी यू थर्ड यूनिट का लेना होगा तो मुझे M U first, M U second और एम यू थर्ड अगर मैं करता हूं इसको ऐड, तो मेरे पास में क्या आ जाएगा, टोटल यूटिलिटी आपके पास में थर्ड टर्म तक आ जाएगा। इसके लिए फॉर्मूला क्या बना, T U N terms equals to T U first, sorry M U first plus M U second and till M U N term. Clear है जी? कोई डाउट किसी स्टूडेंट को? कौन सी, रुक जाओ वेट करो। ये क्लियर है आपको? बताइए कोई डाउट? ये फॉर्मूला कहां से आया बता सकते हैं आप इस चीज को? समझ गए जी? कोई डाउट किसी को? तो अब आपको यहां पर तीन बातें समझ में आई हैं फिलहाल। एक तो आपको समझ में आ गया कि एम यू क्या है, एक आपको समझ में आ गया टी यू क्या है, एक आपको समझ में आ गया कि law of diminishing marginal utility क्या है। वन बाय वन हम चीजों को समझते हैं। देखिएगा, फर्स्ट आइसक्रीम से मान लीजिए, मैं और अच्छे समझाता हूं कि टी यू एम यू क्या है। इससे आपको दस यूटिल का सेटिस्फेक्शन लेवल मिला, तो ये क्या है आपको एक सिंगल आइसक्रीम से सेटिस्फेक्शन लेवल जो मिलता है एम यू है। इससे आपको जो है दस का मिला, इससे आपको आठ का मिला और इससे आपको छह का मिला। ये सारे के सारे एम यू है। ये क्या है? एम यू है। ये marginal utility है, ये भी marginal utility है और ये भी आपके पास है marginal utility है। लेकिन इन सभी तीनों आइसक्रीम से कितना सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिला, तीनों से कितना मिला? तो तीनों से आपके पास अठारह छह चौबीस आपको मिला। तो इसको हम टोटल यूटिलिटी कहते हैं। मेरी बात समझे? तो ये टोटल यूटिलिटी आपका होता है। क्लियर है? कोई डाउट? समझ में आ गया जी? अब क्या कह रहा था, define the meaning of total utility. Total utility refer to the total satisfaction obtained from the consumption of all possible unit of a commodity. It measures the total satisfaction obtained from consumption of all units. सभी इकाइयों का उपभोग करने से जो कुल संतुष्टि का स्तर प्राप्त होता है उसे हम क्या कहते हैं, कुल उपयोगिता बोलते हैं। और इसका अपना एक फार्मूला आप समझ लीजिएगा बस कि T U N equals to M U one plus M U two plus M U three till M U N th term. Clear है जी? marginal utility एक सिंगल यूनिट से जो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है उसको आप क्या कहोगे, marginal utility बोलोगे, सीमांत उपयोगिता कहते हैं इसको। तो क्या कह रहा है, marginal utility is the additional utility derived from the consumption of one more unit of the given commodity. एक अ-, अतिरिक्त इकाई का उपभोग करने के बाद जो कुल उपयोगिता में वृद्धि होती है वो वृद्धि सीमांत उपयोगिता होती है। मेरा कहने का मतलब है कि जैसे आप देखें एग्जाम्पल के लिए, इस चीज को जरा समझिएगा कि एक, एक एक्स्ट्रा यूनिट का आप कंजम्पशन कर रहे हैं तो टीयू में कितना आपका ग्रोथ हुआ है, टीयू में कितना ग्रोथ हुआ आपका, 8 का ग्रोथ हुआ। वो एक 8 का ग्रोथ क्यों हो रहा है? क्योंकि आपने एक एक्स्ट्रा यूनिट का कंजम्पशन करा, तो वो जो ग्रोथ है वो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल है, इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, एमयू बोलते हैं। तो एमयू का डेफिनेशन में लिखते हैं कि change in TU is also called MU. तो चेंज इन टीयू, तो चेंज इन टीयू, तो change in TU with respect to change in quantity. तो एमयू का एक और आपका ऑल्टरनेट स्ट्रक्चर है, ऑल्टरनेट फॉर्मूला है कि आपके पास में इसमें जितना भी चेंज आया 8 और यहाँ पे क्वांटिटी में चेंज आया आपका 1, तो आपको marginal कितना मिला आपका 8 मिला। मेरी बात समझे या नहीं समझे बताइए जी, क्लियर है या नहीं है? बुक कोई सी नहीं लेनी है, जो मेरा स्टडी मटेरियल है यही आपको एज अ पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगा। देखिएगा जो मैं पढ़ा रहा हूं उसको पढ़िए, आंसर कैसे लिखना है सेम वैसे ही मैं आपको आंसर अच्छे से रिसर्च करके आपको आंसर दे रहा हूं। ये सफिशिएंट है, इसके आगे कुछ भी नहीं है, ठीक है। दूसरी बात आपको यह है कि मैं हर क्वेश्चन को जब पढ़ाऊंगा तो साथ के साथ बता दूंगा कौन सा क्वेश्चन जो 100% गारंटी के साथ पेपर में आएगा, जिसको मैं 5 स्टार क्वेश्चन बोल दूंगा तो समझ आइएगा पेपर में ये आएगा ही आएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Explain the law of diminishing marginal utility, इसके बारे में हमने ऑलरेडी इसको अच्छे से समझ लिया, पढ़ लिया। The law states as more and more units of a commodity are consumed, marginal utility of satisfaction derived from a successive unit goes on falling. मतलब जैसे जैसे हम किसी भी वस्तु का लगातार उपभोग करते हैं तो हर अगली इकाई प्राप्त होने वाला संतुष्टि का स्तर गिरता चला जाता है। क्यों भैया? हर नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा कम क्यों होता चला जाता है? क्योंकि हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल किसी गुड्स की क्वालिटी पे नहीं, हमारी वांट्स पे डिपेंड करता है। अगर हमें हमारी वांट्स ज्यादा है तो वो चीज हमें ज्यादा सेटिस्फाइड करेगी, अगर हमारी वांट्स कम है तो वो सेम चीज हमें कम से कम सेटिस्फाइड करेगी। क्लियर है जी? कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए। कोई डाउट? कोई डाउट है तो पूछो जी। क्लियर है? हाँ जी, आगे बढ़े। एग्जाम्पल ले रहा है, suppose a hungry man wants to eat the first chapati which he eats will give maximum satisfaction level 100 utils. कोई एक भूखा व्यक्ति है, एक चपाती का उपभोग करता है, एक चपाती कंज्यूम करता है, उसको 100 यूटिल का सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है। पर सेकंड चपाती उसको कितना देगा सेटिस्फेक्शन लेवल? फर्स्ट जितना नहीं देगा, उससे कम देगा। क्यों उससे कम दे रहा है सेकंड चपाती, जबकि कंज्यूमर वही है, चपाती वही है? क्योंकि अब फर्स्ट चपाती कंजम्पशन करने के बाद उसका पार्ट ऑफ हंगर क्या हुआ, सेटिस्फाइड हो गया, उसकी वांट्स पहले जितनी नहीं है, पहले से कम है, इससे सेटिस्फेक्शन लेवल पहले से कम मिलेगा। Suppose he gets 80 utils from the second chapati, for the same reason let utility from the third chapati by 50 utils, from the fourth be 25 utils. It is just possible May get the zero utility. हो सकता है कि भैया जब पूरी तरीके से सेटिस्फाइड हो जाए तो उसका सेटिस्फेक्शन लेवल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लियर है जी? ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई, बताइए। अब हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, relationship between total utility and marginal utility. ठीक है, इसको जरा समझते हैं हम। मैं अपने एग्जाम्पल पे वापस लेकर के जाता हूँ, इसे समझिएगा जरा, इसी पर वापस आते हैं। मैंने यहाँ पर आपको दोनों चीज़ें बनाई हैं, एम यू और टी यू दोनों बनाया है। खैर ये आपको बहुत ज़्यादा इस पर मैंने लिख दिया है, मैं उसको इरेज भी नहीं कर सकता हूँ। क्यों? क्योंकि वो आपके पास में एज अ पीडीएफ आ जाएगा। हाँ, मैं यहाँ पर दोबारा से लिख देता हूँ इन चीज़ों को, जो हमने क्या समझा। Quantity, first ice cream, second, third, four, fifth, ठीक है, देखिए जरा, quantity first, second, third, four, fifth, six, seven. हर यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन marginal utility दस, आठ, छः, चार, दो, जीरो एंड माइनस दो। टी यू टोटल यूटिलिटी, भैया फर्स्ट से दस मिला तो मेरे पास में कितना कलेक्ट हुआ है, दस। सेकंड से आठ मिला तो अब तक दोनों से कितना हो गया है, अट्ठारह। मेरी बात समझे या नहीं समझे? मेरा कहने का मतलब है टीयू का अपना कुछ भी खुद का नहीं है, टीयू डिपेंड पूरी तरीके से एमयू पे करता है। एमयू आएगा तो टीयू में एडिशन होगा, एमयू नहीं आएगा टीयू में एडिशन नहीं होगा, एमयू नेगेटिव होगा टीयू डिक्लाइन हो जाएगा। मान लीजिए जैसे आपने एक, आ, टैप के नीचे, एक नल के नीचे एक बाल्टी रख दी आपने और टैप से पानी निकल रहा है, तो वो बाल्टी को भरता चला जाएगा, भरता चला जाएगा, भरता चला जाएगा, तो जो पानी आ रहा है वो marginal utility है, और जो टैप में इकट्ठा हो, जो आपके बकेट में इकट्ठा हो रहा है वो क्या टोटल यूटिलिटी है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? अब पानी की रफ्तार चाहे ज्यादा हो या कम हो, बट पानी तो आ ही रहा है ना, तो टीयू तो गेन होगा ही होगा। तो मेरा कहने का मतलब है कि एमयू आपका, एमयू जो है वो भले ही डिक्लाइन हो रहा है बट आ तो रहा है ना, हर नेक्स्ट यूनिट से सेटिस्फेक्शन मिल तो रहा है ना, तो आपका टीयू क्या होगा, जब तक आपका एमयू पॉजिटिव रहेगा और आपको आ रहा है तो एमयू आपका ग्रोथ ही करेगा। एमयू भले वो डिक्लाइन हो बट एमयू, अगर आप पानी की स्पीड को कम कर देंगे नलके की, बट पानी आ रहा है तो क्या बाल्टी भरेगी नहीं? बाल्टी तब भी भरेगी। तो मेरा कहने का मतलब है भले ही एमयू डिक्लाइन हो रहा बट पॉजिटिव है तो आपका टीयू तो इंक्रीज होगा ही होगा, टीयू इंक्रीज होगा ही होगा। मेरी बात समझे? क्लियर है जी? अब देखिएगा जब आपका एमयू जीरो आ जाए हो जाएगा, मतलब आप कुछ पानी आया ही नहीं, तो जितना पानी भर चुके हो वो मैक्सिमम है। तो मेरा कहने का मतलब है टीयू अब आपका मैक्सिमम होगा। अब आप कहोगे सर यहाँ भी तीस है, यहाँ भी तीस है, तो आप इसको क्यों मैक्सिमम कह रहे हो डियर? क्योंकि वो इससे पहले उसको रियलाइज नहीं था कि ये मैक्सिमम है। जब उसके पास में जीरो आया तब उसने इस चीज को रियलाइज किया कि उसके पास में क्या है, ये मैक्सिमम है। क्लियर है जी?
तो एक टाइम पे क्या हो जाएगा उसके पास में, ये आपका 10, 18, 24, 4 से 28, फिर 30 एंड अगेन आपका 30, और उसके बाद नेगेटिव मतलब क्या हो जाएगा 28। तो क्या तीन पार्ट में इसका रिलेशन समझने की आप कोशिश करो। एक सेगमेंट ये रहा और एक सेगमेंट इसमें जो है ये है और एक सेगमेंट ये है। तीन सेगमेंट में रिलेशन को समझिएगा जरा। फर्स्ट आपका ये सेगमेंट है, सेकंड आपका इस पार्ट में और थर्ड इस पार्ट में। फर्स्ट में क्या हो रहा है, फर्स्ट में जब आपका एमयू marginal utility डिक्लाइन हो रहा है बट पॉजिटिव है तो आपका टीयू में तो एडिशन होगा ही, तो टीयू आपका इंक्रीज होगा। सेकंड में क्या हो रहा है, जब आपका यहाँ पर एमयू आपका जीरो है तो एडिशन होना बंद हो जाएगा, तो टीयू जो जितना भी बना है अभी तक वो मैक्सिमम है। और जब एमयू आपका नेगेटिव होगा तो टीयू क्या होगा आपका मैक्सिमम होगा। क्लियर है जी? अगर आप डायग्राम को बनाएं, डायग्राम की अगर मैं बात करूं तो कैसे बनाएंगे जरा समझिएगा। सबसे पहले मैं marginal utility की बात करता हूं। चलिए देखिए, total utility, origin, Y axis and X axis, ठीक है जी। और आपको पता है जनरली एक जो ग्राफ होता है हमारा कुछ वो इस तरीके से होता है जो हमने टेंथ में किया है। ये आपका एक्स एक्सिस होता है, ये एक्स नेगेटिव होता है, ये वाई एक्सिस होता है, ये वाई नेगेटिव होता है। जितना आप आगे चलते जाते हैं उतना डिजिट आपका बढ़ता है, जितना ऊपर जाता है उतना डिजिट आपका बढ़ता है। तो यहाँ पर मैं पॉजिटिव एक्सिस को फॉलो कर रहा हूँ, तो ये मेरे पास में वाई एक्सिस और ये मेरे पास में एक्स एक्सिस, ठीक है। अब देखिएगा सबसे पहले यहाँ पर क्या हो रहा है, मैं यहाँ पर टीयू का डायग्राम अगर बनाता हूँ तो टीयू में ग्रोथ हो रहा है या नहीं हो रहा है? 10, 18, 24, 28, 30, टीयू पहले बढ़ रहा है, ठीक है। लेकिन देखिए बढ़ने का मतलब क्या होता है, उसका ग्रोथ को भी देखते हैं तब डायग्राम डिसाइड होता है। आपको मेरी बात समझ नहीं होगी, पहले आप समझिएगा बढ़ने का मतलब क्या होता है। देखिएगा तीन मतलब है बढ़ने के, एक तो आपका 10, 12, 14, 16, 18, ये भी इंक्रीज ही हो रहा है। एक 10, 11, 13, 16, 25, ये भी इंक्रीज ही हो रहा है। एक आपका 10, 20, 28, 34, 35, ये भी इंक्रीज हो रहा है सर, तीनों ही इंक्रीज हो रहे हैं। तो सिर्फ इंक्रीज होने पे फोकस मत कीजिए, उसके रेट पर भी आप ध्यान रखिएगा। जैसे ये इंक्रीज हो रहा है तो क्या हुआ, दो, देन दो, एंड दो, एंड दो, तो इसको हम क्या बोलते हैं, कांस्टेंट रेट बोलते हैं। कांस्टेंट रेट से इंक्रीज हो रहा है, ठीक है जी, क्लियर है। और कांस्टेंट रेट, और इसको हम क्या कहेंगे, यहाँ पर क्या इंक्रीज हुआ आपका एक, यहाँ पे कितना हुआ दो, और यहाँ पे क्या हुआ तीन, और यहाँ पे कितना हुआ नौ। तो आपका जो इंक्रीज हो रहा है वो जो रेट है, जो ग्रोथ है, वो आपका इसे इंक्रीजिंग रेट से इंक्रीज कहते हैं।
इसको क्या कहते हैं हम, इंक्रीजिंग रेट बोलते हैं इसको हम। और यहाँ पर कितना हुआ, प्लस बीस हुआ, और फिर कितना हुआ, प्लस आपका सॉरी प्लस दस हुआ, फिर प्लस आठ हुआ, फिर प्लस कितना हुआ, छः हुआ, और फिर प्लस कितना हुआ आपका, एक हुआ। तो यहाँ पर क्या ग्रोथ है आपका, ग्रोथ तो है बट इसे डिक्रीजिंग रेट कहते हैं। तो आपको इन बातों को समझना होगा, आगे आपके लिए आसान होगा। शुरू शुरू में तो हर एक बात मुझे बतानी होगी जिससे आगे इन चीज़ों को आप समझ पाएँ कि मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब देखिए कांस्टेंट रेट में तो क्या होता है कि कांस्टेंट रेट में आप इस बात को समझिएगा, स्ट्रेट लाइन बनता है, ठीक है। कांस्टेंट रेट में क्या रहता है, स्ट्रेट लाइन बनता है। अगर मैं यहां पर एमयू की बात करूं, देखेंगे तो टीयू क्या है, टीयू का डायग्राम बना रहा हूं पहले मैं। टीयू में ग्रोथ कैसा है, आठ, फिर कितना हुआ छह, फिर कितना हुआ चार, फिर कितना हुआ दो, फिर कितना हुआ जीरो। मतलब टीयू में ग्रोथ तो हो रहा है, लेकिन टीयू में जो टीयू के अंदर आपका यहां पर ग्रोथ हो रहा है डियर, वो टीयू के अंदर जो ग्रोथ आपका है, ये ग्रोथ कैसा है, इंक्रीजिंग रेट से आपका हो रहा है ना ग्रोथ। तो जब भी इंक्रीजिंग रेट से ग्रोथ हो आपका, तो आप किस तरीके से बनाएंगे, ये कुछ इस तरीके का कर्व बनेगा, ऐसा कर्व बनेगा इंक्रीजिंग रेट से, ठीक है जी, क्लियर है। और सॉरी डिक्रीजिंग रेट से, क्योंकि इंक्रीज कैसा हो रहा है, ये ये इंक्रीज तो हो रहा है बट किससे हो रहा है, ये ये आपका डिक्रीजिंग रेट से हो रहा है। तो कभी भी डिक्रीजिंग रेट से कोई भी चीजें बढ़ रही हो तो आप उसको ऐसे बनाएंगे, ठीक है। क्यों, इसके पीछे क्या लॉजिक है वो भी समझ लीजिए, क्या फर्क पड़ जाता है इससे, समझिएगा। जैसे कि ये डिक्रीजिंग रेट से इंक्रीज हो रहा है, तो ये इसलिए ऐसा बनाते हैं डायग्राम हम। जैसे मान लीजिए ऐसे बनाया मैंने, तो यहां देखिएगा, जैसे मैंने एक बढ़ाया तो ये इंक्रीज होगा वाई एक्सिस, फिर मैंने एक बढ़ाया तो वाई फिर इंक्रीज हुआ, फिर मैंने एक बढ़ाया, फिर ये भी बढ़ा, फिर मैंने एक्स पे बढ़ाया। तो आप ग्रोथ देखिए, पहले इतना ग्रोथ, फिर इतना ग्रोथ, फिर कम और, और कम, तो ग्रोथ पहले कंपेरेटिवली कम होता चला जा रहा है। तो जब भी डिक्रीजिंग रेट से कोई चीज इंक्रीज हो तो आप क्या करेंगे, उसमें आपका डायग्राम आपका कुछ इस तरीके का रहने वाला है। और टीयू हुआ ही ऐसा है, इंक्रीज हुआ है बट डिक्रीजिंग रेट से, क्यों? क्योंकि ये marginal utility पे डिपेंड होता है और marginal utility हर बार पहले से कम ही आएगा क्योंकि ये हमारे सेटिस्फेक्शन लेवल पे डिपेंड होता है। और टीयू ऐसे बन करके फिर एक टाइम पर ऐसा आएगा कि मैक्सिमम होकर के फिर डाउन होगा, क्योंकि टीयू एक टाइम पे फॉल भी होता है। मेरी बात समझे? और बात करें यहाँ पर अगर हम अब marginal utility की, तो marginal utility के फॉर्म में आप डायग्राम ऐसा बना सकते हैं। टीयू क्या है, मैक्सिमम, वहां से एक लाइन ड्रॉ कर दें, ठीक है। अब आपको क्या करना है यहाँ पर कि marginal utility के केसेस पे यहां पर से आप ये जहां पे ये डाउन हुआ है आपका, जहां ये डाउन हुआ है आपका, वहाँ से आपको क्या करना है, इसको लाइन को, लाइन को आपको पास कर देना है। ये बताएगा क्या कि जब तक आपका एमयू, जब तक आपका ये आपका marginal utility हो गया, जब तक आपका एमयू पॉजिटिव है तो टीयू आपका इंक्रीज हो रहा है, जब आपका एमयू जीरो हो गया तो टीयू आपका मैक्सिमम है, और जब आपका एमयू नेगेटिव हो गया तो टीयू आपका फॉल हो गया। तो ये आपका क्या है, relationship between MU TU. Clear है जी? ये बताइए, बातें समझ में आपको आ पाई या नहीं आ पाई, बताएँ जरा, क्लियर है? कोई डाउट किसी स्टूडेंट को? तो यहाँ तो, तो डे वन था जो कि आपको पीछे से ही आपका बेस बनाया गया है, लेकिन अगर आप आगे देखेंगे अब क्वेश्चंस, ये तो डे वन तो आपका हमेशा हर चैप्टर का ऐसे ही रहेगा, जो कि पीछे वाला आपको रिमाइंड करवाया जाएगा, जिससे टर्म आपको पता लग पाए। अब देखेंगे क्या है, explain the law of equi marginal utility, show how the demand curve can be derived from the marginal utility. ये चीजें आपके पेपर में आएँगी जो आपको नया पढ़ने को मिलेगा यहाँ पर, यही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखेंगे explain the law of equi marginal utility, ये सेम उसका आंसर यहाँ पर हम कवर करेंगे। Explain the law of diminishing marginal utility, ये चीज तो हम वहीं से उठा सकते हैं, लेकिन and how does it help the derivation of demand curve, ये चीज नहीं है। नई चीजों में आपके सामने डायमंड वाटर पैराडॉक्स, इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है, तो पहले आप इसको अच्छे से रिवीजन कीजिएगा, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। और ये क्वेश्चन तो जैसा आप देख पा रहे हैं कंज्यूमर सरप्लस, ये हंड्रेड परसेंट है पेपर में आपके आएगा, ठीक है जी। तो कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे अब आपका टर्म वन, क्लास वन तो इसी से इंट्रोडक्शन था, अब हम आगे करेंगे, ठीक है। ऊपर वाला टीयू का ग्राफ है, नीचे वाला आपका एमयू का है, ठीक है जी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए।